स्वर्ग और नरक। एक बुजुर्ग औरत मर गई। मरने के बाद यमराज उसे लेने आए। बुजुर्ग औरत ने यमराज से पूछा, आप मुझे स्वर्ग ले जाएंगे या नरक? यमराज ने कहा, इनमें से कहीं नहीं। तुमने इस जन्म में कर्म बहुत अच्छे किए हैं, इसीलिए मैं सीधे तुम्हें प्रभु के धाम ले जाऊंगा। बुजुर्ग औरत खुश हो गई, बोली, धन्यवाद, पर एक विनती है आपसे। मैंने धरती पर स्वर्ग और नरक के बारे में बहुत सुना है। मैं इन दोनों जगहों को एक बार देखना चाहती हूँ। यमराज बोले, तुम्हारे कर्म बहुत अच्छे हैं, इसीलिए मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करूँगा। चलो हम स्वर्ग और नरक से होते हुए प्रभु के धाम जाएंगे। दोनों चल दिए। सबसे पहले नरक आया, जहाँ चीख पुकार मची हुई थी। वहाँ सभी लोग दुबले पतले और बीमार दिखाई दे रहे थे। औरत ने वहाँ एक आदमी से पूछा कि आप सबकी ऐसी हालत क्यों है? वो बोला, और कैसी होगी, मरने के बाद जब से यहाँ आए हैं एक दिन भी हमने खाना नहीं खाया है। भूख से हमारी आत्माएं तड़प रही हैं। बुजुर्ग औरत की नज़र एक विशाल बर्तन पर पड़ी जो करीब 400 फीट ऊंची थी। उस बर्तन से बहुत ही शानदार महक आ रही थी। औरत ने उस आदमी से पूछा, इस बर्तन में क्या है? आदमी उदास होकर बोला, यह बर्तन बहुत ही स्वादिष्ट खीर से हमेशा भरा रहता है। बुजुर्ग औरत ने हैरानी से पूछा कि जब खीर है इसमें तो आप लोग खाते क्यों नहीं? क्यों भूख से तड़प रहे हैं? आदमी बोला कि कैसे खाएं, यह बर्तन तो 400 फीट ऊंचा है, हम में से कोई भी उस बर्तन तक नहीं पहुंच पाता। बुजुर्ग औरत को उन पर दया आ गई। सोची, बेचारे खीर होते हुए भी नहीं खा पाते, शायद भगवान ने यही सजा दी है इन्हें। यमराज बोले कि चलो स्वर्ग भी देख लो। वो स्वर्ग पहुँचे, जहाँ सभी लोग हंसते खिलखिलाते दिखे। उसने वहाँ भी 400 फीट ऊंचाई पर रखे बर्तन को देखा, जैसा नरक में था। वहाँ के लोगों से वो पूछी कि इस बर्तन में क्या है? लोग बोले कि इस बर्तन में टेस्टी खीर है। बुजुर्ग औरत हैरान हो गई। वो बोली, पर यह बर्तन तो 400 फीट ऊंचा है, आप लोग तो इस तक पहुंच ही नहीं पाते होंगे, आप लोगों को खाना नहीं मिलता होगा, तो आप लोग भूख से बेहाल होंगे। मुझे तो आप लोग खुश दिख रहे हैं, कैसे? वो बोले, हम लोग तो इस बर्तन से जी भर कर खीर खाते हैं।
बुजुर्ग औरत बोली, पर कैसे? बर्तन तो बहुत ऊंचा है। वो बोले, बर्तन ऊंचा है तो क्या हुआ, यहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। इन पेड़ों की लकड़ियों से हमने एक विशाल सीढ़ी बना ली और उस सीढ़ी के सहारे ही हम लोग उस बर्तन तक पहुँच पाते हैं और सब मिलकर खीर का आनंद लेते हैं। बुजुर्ग औरत यमराज की ओर देखने लगी। यमराज मुस्कुराए और बोले कि ईश्वर ने स्वर्ग और नरक मनुष्य के हाथों में ही सौंप रखा है, चाहे तो स्वर्ग बना ले चाहे नरक। ईश्वर ने सबको एक समान हालातों में डाला है। उसके लिए उसके सभी बच्चे एक समान हैं। वह किसी से भी भेदभाव नहीं करता है। वहाँ नरक में भी पेड़ पौधे भगवान ने दिए थे, पर वहाँ के लोगों ने सभी पेड़ पौधों को नष्ट कर दिया। अगर वे ऐसा न करते तो आज वो भी स्वर्ग के लोगों की तरह लकड़ी से सीढ़ी बनाकर खीर का आनंद ले सकते थे और उन्हें भूखों न तड़पना पड़ता। जबकि स्वर्ग के लोगों ने पेड़ पौधों को नष्ट नहीं किया, तो आज ज़रूरत पड़ने पर पेड़ इनके काम आ सके और ये लकड़ी की सीढ़ी बनाकर खीर का आनंद ले पाए। क्योंकि भगवान की बनाई दुनिया का यही नियम है कि मनुष्य तभी सुरक्षित रह सकता है जब वो भगवान के दिए प्रकृति को सुरक्षित रखता है, नहीं तो उसे नरक जैसे कष्ट से कोई नहीं बचा सकता। इसी तरह की सच्ची और अच्छी कहानियों को सुनने के लिए nunukahaniyan सुने। लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।